हेलो स्टूडेंट्स, तो आज की स्टडी में हम डिस्कशन करेंगे Management Accounting। आज हम इस सब्जेक्ट का कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। तो इस सब्जेक्ट की प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले आज का वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम जो 70 मार्क के अकॉर्डिंग जो उसकी पेपर पैटर्न हो सकती है उसको लेकर हम बात करेंगे। हम हर एक क्वेश्चन के अंदर डिटेल में देखने लगे कहाँ पर कितने मार्क का प्रैक्टिकल सम्स होगा, कहाँ पर थियरिकल टॉपिक देखने को मिलेगा, इस बार क्वेश्चन नंबर 5 में क्या पूछा जाएगा, इस बार हमें सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने तो कौन सी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग हमको तैयारी करनी चाहिए जिससे कम से कम टाइम में और लास्ट दिन के अंदर भी हम कंप्लीट प्रिपरेशन कर पाए, और इस बार की एग्जाम के लिए कौन कौन से आईएमपी प्रैक्टिकल टॉपिक रहेंगे, साथ साथ में कौन सी आईएमपी थियरी रहेंगी, उन सबको लेकर मैं बात करने वाला हूँ। और मैं बताऊंगा कि लास्ट में कौन से दो यूनिट ऐसे जो सबसे ईजी रहेंगे, जो सबसे पहले आपको तैयार करने चाहिए। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। तो फटाफट पहले पेपर पैटर्न की हम बात कर लेते हैं। हमारी एग्जाम जो हो रही है अगेन 70 मार्क की हो रही है and two and half hour time के साथ होने वाली है। अगेन हमको एग्जाम में 5 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। हर एक जो क्वेश्चन रहेगा वो इक्वल मार्क का पूछा जाने वाला है। जो 14 14 मार्क के अकॉर्डिंग हमारे पेपर के टोटल 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो पेपर के 70 मार्क हो जाएंगे कंप्लीट। जो ऊपर के जो 4 क्वेश्चन है वो एक एक यूनिट में से पूछा जाने वाला है, जबकि क्वेश्चन में जो 5 रहेगा 1 से लेकर 4 का क्या रहेगा, मिक्सअप रहेगा, जिसकी हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है, अभी जो मार्किंग है उसको कवर करने के लिए भी यूनिट के अंदर 3 ऑप्शन बताया जो आप सब जानते भी होंगे कि पहला 14 का ऑप्शन में 14 पूछ के कवर करें, या तो फिर ऊपर का 14 पूछे तो ऑप्शन में 2 7 पूछ ले, तीसरा ऑप्शन ऊपर भी 2 7 7 करे और नीचे भी 2 7 7। तो हमारे इस मैनेजमेंट अकाउंट में किसके अकॉर्डिंग पूछेगा, तो मैं बुक के थ्रू आपको एक ही यूनिट के अंदर बताऊँ कि हर एक में अलग अलग हो सकता है। इसलिए हम एक ही यूनिट की जब डिस्कशन करेंगे तब हम देखेंगे कहाँ पर किस मार्किंग के साथ पूछा जा सकता है। सबसे पहले क्वेश्चन 5 को समझ लेते हैं, क्योंकि ये सबसे ईजी है और ये सबसे इंपॉर्टेंट भी है पास होने के लिए भी और अच्छे मार्क लाने के लिए। ये 14 के लिए क्वेश्चन 5 में क्या पूछा जाएगा, देखिए पिछले 5-6 पेपर को देखते हुए और इस बार भी 99% यही चांस है कि आपके इस मैनेजमेंट अकाउंट में एमसीक्यू ही पूछे जाएंगे। ठीक है, इसकी तैयारी भी समझाऊंगा, पहले मार्क समझेंगे। तो एक एमसीक्यू रहेगा वो 2 मार्क का रहेगा, एक बार हेडलाइन जरूर रीड कीजिएगा। 2 मार्क का रहेगा तो आपको कितने अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, 7 जितने अटेम्प्ट करने रहेंगे। आप 7 अटेम्प्ट कर रहे हो तो याद रखिए आपको दिए गए होंगे एक्स्ट्रा, तो कम से कम 10 तो होंगे, 10 से ज़्यादा 12 भी दिए गए हो सकते हैं। हर एक यूनिट में से 3-3 देखे जा सकते हैं। ठीक है, अब 10 या 12 में से आपको 7 लिखने हैं, तो मेरा सजेशन जैसे हर एक वीडियो में आपको रहा है कि स्टार्टिंग के साथ वो लिखे जो आपको आते, नंबर आगे पीछे चलेगा, लेकिन स्टार्टिंग के 7 जो आपको आते वो लिखोगे तो आपके 14 आउट ऑफ 14 आ जाएंगे। और ये 14 इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि 70 में से आपके पासिंग मार्क आप जानते हो 25 है, और 25 में से अगर यहाँ पे ही 14 आपके कवर हो जाते तो आप देख रहे हैं आपका आधा से ज़्यादा काम हो जा रहा है। तो ऊपर जब आप क्वेश्चन अटैम्प्ट करोगे, भले राइट हो या रॉन्ग हो, तो आपके पासिंग से ऊपर आने वाले, इसलिए इसकी तैयारी कंपलसरी अच्छे से कीजिएगा। अब इसकी तैयारी हो कैसे सकती है, तो सबसे पहला और बेस्ट ऑप्शन जैसे मैंने आपको हर एक वीडियो में कहा होगा कि आपको VG study एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। वहाँ पे क्या रहेगा, आपको इस सब्जेक्ट की फ्री में टेस्ट देने को मिलेगा और टेस्ट देने के बाद उसकी आपको पीडीएफ भी अवेलेबल करा दी जाएगी एमसीक्यू, जिससे वो अच्छे से आप तैयारी कर पाओगे। प्रीवियस वहाँ पर आपको 2018, 19, 22 की एमसीक्यू टेस्ट देने को मिलेगा और साथ में अभी ये दो मंथ पहले वीडियो बन रहा है तो एग्जाम तक 2023 के भी एमसीक्यू वहाँ पर अपडेट कर दिए जाएंगे, क्योंकि एग्जाम में पिछले तीन चार पेपर में से पाँच से छः हंड्रेड परसेंट रिपीट होते ही है, क्योंकि हमारी बुक के अंदर एमसीक्यू नहीं दिए गए, एक आध यूनिट में दिए गए, बाकी में नहीं दिए, तो आपका एक ही ऑप्शन बनता है प्रीवियस ईयर के एमसीक्यू रेडी करना, इसलिए एप्लीकेशन डाउनलोड करना वहाँ पर फ्री में आपका हो जाएगा। बाकी मैं बोलना चाहूँगा आपका कोर्स भी अवेलेबल है, कोर्स में ज्वाइन होएगा, आपकी इस सब्जेक्ट की और बाकी सब्जेक्ट की बहुत अच्छे से अच्छे कम टाइम में प्रिपरेशन हो जाएगी। तो रिक्वेस्ट है, अगर लास्ट दिन है तो भी एक महीने के लिए भी ज्वाइन कीजिएगा, वरना वीडियो दो महीने पहले बन रहा है, थ्री मंथ के लिए ज्वाइन होएगा, आपकी तैयारी कम से कम टाइम में अच्छे से हो जाएगी। I hope आपको क्लियर हो गया क्वेश्चन फाइव को रेडी करना है, कैसे करना है। अब ऊपर के चार क्वेश्चन को हम ध्यान से समझते हैं, एक एक क्वेश्चन को मैं बुक से समझा रहा हूँ। यहाँ पे गुजराती मीडियम की बुक है, लेकिन मैं इंग्लिश में टोटल ही बताने वाला हूँ, अपने पास बुक जरूर रखिएगा। फर्स्ट यूनिट की बात करें, देखिए मार्किंग और हम सम्स और थियरी सब समझेंगे। तो फर्स्ट यूनिट जो हमारे पास एक ही चैप्टर है, कैपिटल बजटिंग, जो आपने बीकॉम में भी सीखा, आप जानते हैं। यहाँ पे हमको रोकान, जो रोकान से जुड़े हुए जो इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई जो मेथड है उसकी रिगार्डिंग सम्स पूछा जाने वाला है। मार्किंग देखिए ज़्यादा मैं हो सकता है उसी की बात करो, बाई चांस चेंज हो सकता है, पर मोस्ट ऑफ याद रखिए ऊपर का जो फोर्टीन है इस चैप्टर में से, इस यूनिट में से पूछा जाएगा नाइनटी नाइन परसेंट श्योर हूँ मैं, ठीक है। फोर्टीन मार्क का ऊपर प्रैक्टिकल सम्स रहेगा, ऑप्शन में चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, कैसा कैसा हो सकता है, डायरेक्ट ऑप्शन में भी आप चाहो तो फोर्टीन मार्क का सम्स पूछ सकता है, ठीक है, क्योंकि ये देखा जाए तो प्रैक्टिकल टॉपिक है इस यूनिट का, इसलिए फोर्टीन मार्क का प्रैक्टिकल पूछ सकता है। या फिर उसने दो भाग कर दिए सेवन सेवन, तो हम सेवन सेवन में क्या कर सकता है, देखिए यहाँ पे भी एक प्रैक्टिकल और एक थियरिकल टॉपिक पूछ सकता है, या फिर दोनों दो थियरिकल भी पूछ सकता है, ठीक है। अब इसकी तैयारी बता दूं तो प्रैक्टिकल सम्स के लिए मैं सिंपल और ईजी तरीका बताना चाहूँगा। वीडियो अपलोड किए गए, वो वीडियो जरूर देखिएगा, ठीक है। इस mcom के तीन से चार वीडियो होंगे, साथ में बीकॉम के अंदर भी चैप्टर था सेमेस्टर सिक्स में, वहां से भी आप रीड कर सकते हो। mcom के अंदर सेमेस्टर वन में भी है, वो भी देखिएगा। और सबसे मोस्ट वो तैयार होने के बाद चैप्टर सीखने के बाद आप हो सके तो इलस्ट्रेशन करेंगे ना, एग्जाम्पल बुक यहाँ पर सुधीर प्रकाशन है, आपके पास अदर बुक होगी तो भी आप तैयारी कर पाओगे। बुक में दिए गए जो एग्जाम्पल भी तैयार करोगे तो भी आपकी अच्छे से अच्छी तैयारी हो जाएगी। एग्जाम्पल इलस्ट्रेशन में से बैठे बैठे सेम्स कई बार पूछे जाता है, जस्ट अमाउंट को आगे पीछे करके पूछ लिया जाता है, डबल करेगा हाफ करेगा, तो एग्जाम्पल की भी प्रैक्टिस कर सकते हो। वरना वीडियो देखिएगा, और जैसे मैंने एप्लीकेशन में बोला आपको, वहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिलेगी हर एक चैप्टर की सॉल्यूशन की, जो लेटेस्ट फाइव पेपर रहेंगे टू थाउजेंड सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी टू और अभी लेटेस्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का भी अपडेट कर दिया जाएगा, जिससे आपकी तैयारी हर एक यूनिट में अच्छे से हो जाएगी, क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर में से सम सेम टू सेम पूछे जाते हैं, ठीक है। I hope clear हुआ होगा। थियरी की अगर बात करूँ तो वैसे तो देखिए प्रैक्टिकल से कवर हो जाएगा, फिर भी थियरी इसलिए बता रहा हूँ कि इसका सेकंड जो पेपर होता है ऐसे राइटिंग वाला जो थियरिकल टॉपिक रहता है तो उसमें भी आपको हेल्प हो जाएगी, इसलिए एक दो थियरी पढ़ोगे तो अच्छी बात है, रेगुलर वाले पढ़ सकते हैं, जिससे क्या है उस पेपर की भी तैयारी हो जाएगी। और लास्ट वालों को लगता है उनको थियरी ना पढ़ के सम्स करना तो वो सम्स कर सकता है। थियरी यहाँ पर इंडेक्स से बता दूंगा, जिससे हमारा थोड़ा टाइम सेव होगा, बाकी मैं लॉन्ग डिस्कशन करूंगा इसके लिए। तो फर्स्ट बता दो आपको मेथड पढ़ लेना। मेथड जो रहती है इस पॉइंट नंबर फिफ्टीन में आपको बताया गया है इसके मूल्यांकन की इवैल्यूएशन की जो मेथड पाँचों पाँच है जो आपने सुनी हुई है, परत आप समय, ठीक है, नफाकारता का टॉपिक जो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स है, पे बैक पीरियड है, तो थोड़ा हल्का फुल्का पढ़िएगा। एग्जाम में किसी एक के बारे में भी डायरेक्ट पूछ सकता है या तो फिर किसी एक को समझा दिया ऐसा भी पूछ सकता है। तो हल्का हल्का चार हज़ार पाँच पाँच मेथड आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इसी के सम्स हमारे एग्जाम में वैसे भी आने वाले, ठीक है। ये एक टॉपिक कवर हो जाए, फिर पॉइंट नंबर स्टार्टिंग का फाइव पड़ेगा। इंग्लिश वाले इजीली समझ पा रहे होंगे, बुक रख रहे होंगे जहाँ पे आपको महत्व इंपॉर्टेंस पढ़ना है। ये दो थियरी पढ़ लीजिएगा, आपका काम हो गया। और ये ऐसे राइटिंग में भी हेल्पफुल रहेगा। रेगुलर वाले स्टूडेंट जो रोज रेगुलर स्टडी करते हैं तो आप याद रखिए ये वेस्ट नहीं जाएगा, आपके नेक्स्ट पेपर में ऐसे राइटिंग में काम में आएगा। आई होप इसकी प्रिपरेशन आपको क्लियर होगी। एंड तक देखना, लॉन्ग डिस्कशन करेंगे एक एक यूनिट का। अब बात करें यूनिट नंबर टू की बात करें, यहाँ पे भी अगेन समझिएगा, आपको नाम वही दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे जो अनसर्टेनिटी के रिगार्डिंग टॉपिक आने वाला, अनसर्टेनिटी अनिश्चितता के रिगार्डिंग आपको डिसीजन कैसे लेना उसके रिगार्डिंग आएगा। इसमें कैसा पूछा जाता है, मोस्ट ऑफ जो पूछा गया तीन चार पेपर में, और जैसे मैंने प्रीवियस ईयर के पेपर पढ़ने में बताया था बिल्कुल वैसा ही हुआ था कि आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, चार देखने को मिल, एक साथ में दे देगा और बोलेगा कोई भी दो लिखिए, ठीक है, ये प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। या फिर दूसरा जैसे मैंने बता रहा हूँ इनमें से कोई भी हो सकता है, इस तरह अलग अलग यूनिट में अलग अलग हो सकता है। सेवन सेवन के ऑप्शन में सेवन सेवन, क्योंकि फोर्टीन का डायरेक्ट बनना इस यूनिट में थोड़ा मुश्किल है, ठीक है, इसलिए मैं बता रहा हूँ सेवन सेवन के अकॉर्डिंग भी पूछ सकता है, दो एक दूसरे के ऑप्शन में हो सकता है, या तो फिर डायरेक्ट बेस्ट यही रहता है कि कोई तीन देगा तो दो लिखिए या चार देगा तो दो लिखिए। हो क्या सकता है, एक प्रैक्टिकल तो आपको गारंटी रहेगा, ठीक है, और यहाँ पर अगर तीन पूछे तो दो थियरी रहेगी, ठीक है, अगर चार पूछा तो दो प्रैक्टिकल और दो थियरी रहेगी, कुछ इस तरह से पूछा जा सकता है मोस्ट ऑफ प्रोबेबिलिटी। अब इसकी तैयारी समझिएगा, प्रैक्टिकल के लिए आपको क्या करना है और थियरी के लिए करना है। प्रैक्टिकल के लिए जैसे मैंने बताया वीडियो अपलोड हुआ है, वीडियो में कंप्लीट मेथड के साथ हम समझाएंगे, ईजिली देखिएगा आपको चैप्टर कवर हो जाएगा और ईजी चैप्टर है। वो वीडियो देखने के बाद आप यहाँ पर चैप्टर के अंदर बुक में से करना तो इलस्ट्रेशन कीजिए। एग्जाम्पल इसलिए बोला आपको एक्सरसाइज में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और कम से कम इस चैप्टर में इस यूनिट के अंदर कम से कम एग्जाम्पल दिए, एकदम ईजी और साथ साथ में एक्सरसाइज के सम्स भी देखोगे ना, एक वीडियो अपलोड किया जिसमें चार से पाँच मैंने यहाँ सम्स एक्सरसाइज के कवर कर लिए, वरना एप्लीकेशन में अगर आप ज्वाइन होंगे तो हर एक सम्स का सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा, बुक के टेक्स्ट बुक का भी सॉल्यूशन देखने को मिलेगा, ठीक है, जिससे वहाँ पे आपकी अच्छे से तैयारी हो जाएगी। इलस्ट्रेशन कीजिएगा क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में illustration same to same chapter में से पूछ लिए जाते हैं, इसके लिए आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा मैं जो बोला। इलस्ट्रेशन एग्जाम्पल सॉल्व कीजिएगा, प्रैक्टिस ज़्यादा अच्छे से हो जाएगी। अब थियरिकल टॉपिक की अगर बात करो, आपको थियरी अगर पढ़ना है तो तीन चार थियरी जो मैं बार बार बोल रहा हूँ दूसरे पेपर में भी आपको काम में आएगी, ठीक है। कौन सी थियरी पढ़नी है, पहले तो आपको उसकी जो पद्धति है मेथड वो पढ़ लेना। पॉइंट नंबर फाइव है, इंग्लिश वाले टिक कर रहे होंगे। पॉइंट नंबर थ्री जहाँ पे डायरेक्ट पूछ लिया जाता है सेवन मार्क के अंदर, ठीक है, एक थियरी कंपलसरी इस यूनिट की होगी, ठीक है। थ्री फिर नंबर आपको जो सेवन ये मेथड में ही आता है थ्री और सेवन का, ठीक है। और फिर पॉइंट नंबर इलेवन लास्ट में जो फुगावा का टॉपिक है, इन्फ्लुएंस का जो उसका अफेक्ट है वो आपको बताना है। तो चार टॉपिक पढ़ोगे ना तो यहाँ पर भी हेल्पफुल रहेगा और उस पेपर में भी हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। इस यूनिट के अंदर एक ना एक थियरी आपको देखने को मिलेगी, ये गारंटी। आई होप क्लियर होगा। एंड तक देखना, लॉन्ग डिस्कशन करेंगे हम लोग।
यूनिट नंबर थ्री की ओर आते हैं, यहाँ पर दो टॉपिक है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पर समझिएगा, यहाँ पर करने के लिए चेंजेस हो सकते हैं। फोर्टीन के ऑप्शन में सेवन सेवन भी अप्लाई होता है या फिर सेवन सेवन के ऑप्शन में सेवन सेवन भी अप्लाई होता है। फोर्टीन का पूछा तो एक प्रैक्टिकल सम्स निकलेगा और नीचे दो थियरी हो जाएगी, ठीक है। सेवन सेवन पूछा तो एक प्रैक्टिकल सम सेवन मार्क करेगा तो एक थियरी। अब ऑप्शन में भी सेवन सेवन है तो यहाँ पे भी ऑप्शन में दो थियरी देखने को मिल सकती है, मतलब यहाँ पे भी आपको एक थियरी कंपलसरी देखने को मिलेगी। पर मैं बोलूँगा प्रैक्टिकल तो ईजी है, लास्ट वाले को प्रैक्टिकल की ओर जाओगे ना तो एक दिन के अंदर एक से दो ओवर में ही रेडी हो जाएगा। बता देना चाहिए जो फर्स्ट है यहाँ पर, इसमें से आपको थियरिकल टॉपिक रेडी करना है, जबकि जो डिविजनल वाला है, ठीक है, विभागीय कामगिरी, इसमें से आपको प्रैक्टिकल टॉपिक रेडी करना है। इसमें प्रैक्टिकल की क्या तैयारी करनी है, जैसे मैंने कहा वीडियो जितने अपलोड हो वो आप देख लीजिए, जिसमें प्रीवियस ईयर के भी सम्स आपको सॉल्यूशन मिलेंगे। उसके बाद प्रैक्टिस करने के बाद एग्जाम्पल कीजिए, ठीक है। जो इसका दूसरा टॉपिक है विभागीय वाला, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इलस्ट्रेशन आपकी बुक में होगा। इलस्ट्रेशन अगर आपने कर लिया ना तो आपको बैठा बैठा वैसा ही सम्स मिलेगा, कुछ उसमें ज़्यादा चेंजेस होगा नहीं। आप देख रहे होंगे ना, ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में पूछा हुआ सम्स है, ठीक है। तो एग्जाम्पल कर लीजिएगा, और अगर एप्लीकेशन आप ज्वाइन हो चुके तो वहाँ पर तो आपको इसकी पीडीएफ भी मिलेगी, आपको लेटेस्ट फाइव पेपर के सॉल्यूशन भी मिलेंगे और एक्सरसाइज के सम्स भी मिलने वाले, जिससे बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी। थियरी की बात करूँ, थियरी फिर भी बताने जा रहा हूँ, जैसे कि प्रीवियस सेकंड पेपर में भी आपको यूजफुल रहेगा, और रेगुलर को अगर सेफ्टी ग्रुप में थियरी पढ़नी है तो वो क्या पढ़ सकता है। जैसे मैंने कहा फर्स्ट यूनिट की थियरी आएगी, जो जवाबदारी वाला है रिस्पॉन्सिबिलिटी का, इसकी थियरी आपको रीड कर लेनी है। थियरी में क्या रीड करना है यहाँ पे देखिएगा, तो आपको पॉइंट मैंने इंडेक्स से बता रहा हूँ, जिससे थोड़ा बहुत टाइम सेव हो, वीडियो लॉन्ग रहेगा, इसके लिए पॉइंट नंबर थ्री पढ़िए, गारंटेड पढ़िए। इस पेपर में नहीं पूछा गया तो उस पेपर में आएगा गारंटी, ऐसे राइटिंग में आएगा गारंटी है। जो केंद्र है इसके सेंटर आपको समझा देना है। फिर पॉइंट नंबर फाइव, किसी एक के बारे में मैं एग्जाम में डायरेक्ट पूछ सकता हूँ, किसी एक के बारे में जो इसके यहाँ पर पॉइंट दिए गए उसमें से किसी एक के सेंटर के बारे में डिटेल में पूछ सकता है सेवन मार्क में। पॉइंट नंबर फाइव आपको पढ़ना, जो असरकारक बनाने के लिए जो इसकी आवश्यकता है वो पढ़ लेना, इंग्लिश वाले समझ रहे होंगे। पॉइंट नंबर सेवन जिसमें फ़ायदा, मर्यादा, एडवांटेज और लिमिटेशन है, ये पढ़ लेना। तो ये तीन थियरी के थ्रू आपका ये वाला चैप्टर का टॉपिक क्लियर हो जाएगा। और सेकंड का तो मैंने कहा वैसे सम्स ही आएगा, फिर भी अगर ऑप्शन में दो दो थियरी हुई तो एक इसकी और एक इसकी होगी, इसलिए बताना चाहूँगा एक आध थियरी आपको पढ़ लेनी है। और सब थियरी प्रीवियस ईयर में बताई थी वही बता रहा हूँ, उसी में कवर हुआ था, इसके लिए आपको पॉइंट नंबर सिक्स देख लेना। पॉइंट नंबर सिक्स पढ़ लेना, वैसे तो ऊपर के पॉइंट भी है पढ़ने लायक, पॉइंट नंबर सिक्स पहले पढ़ लीजिएगा जिससे आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। I hope theory आपको क्लियर और सम्स के लिए मैंने बोला ये वीडियो अपलोड है वो देखिए, बाकी यहाँ पर एग्जाम्पल इलस्ट्रेशन कीजिएगा तो उससे आपकी बेटर प्रिपरेशन हो जाएगी। और एप्लीकेशन अगर ज्वाइन है तो उसमें सारे टॉपिक अपलोड कर दिए गए। अब बात करते हैं यूनिट नंबर फोर, ध्यान से समझिएगा एंड तक मैं बताऊंगा ईजी कौन सा, तैयारी कहाँ से स्टार्ट करनी चाहिए। जो चैप्टर है यहाँ पर एक ही चैप्टर है, इसमें से रहेगा क्या, यहाँ पर भी फिक्स है कि एक फोर्टीन मार्क का आपको प्रैक्टिकल सम्स देखने को मिलेगा। जिस तरह से मैंने कहा यहाँ पर भी फोर्टीन मार्क का सम्स रहेगा और यहाँ पर भी फोर्टीन का प्रैक्टिकल सम्स रहेगा। यहाँ कुछ आगे पीछे हो सकता है क्योंकि सेवन सेवन मार्क के ज़्यादा बनते, फोर्टीन मार्क के कभी कभार बनते, इसके लिए बाकी ऊपर यहाँ फोर्टीन का रहेगा।
ऑप्शन में अगर प्रैक्टिकल टॉपिक पूछ ही लिया है तो ऑप्शन में वो सेवन सेवन करेगा तो दो थियरी पूछेगा, ठीक है, दो क्या थियरिकल टॉपिक पूछा जाने वाला है। तो लास्ट वालों को लगता है कि सबसे ज़्यादा थियरी तैयार करना तो थियरी तैयार कर सकता है, इस पेपर के साथ उसकी भी तैयारी हो जाएगी ऐसे राइटिंग की, ठीक है। अब इसके सम्स के लिए तो जैसे मैंने हर एक यूनिट के लिए बात कर रहा हूँ, एग्जाम्पल के लिए इलस्ट्रेशन कर लीजिए, वीडियो पहले अपलोड हो वहाँ से समझ लीजिए, मेथड जान लीजिए, जिसमें लेटेस्ट पेपर भी सम्स किए हुए आपको देखने को मिलेंगे। बाकी आप इलस्ट्रेशन की प्रैक्टिस करोगे ना, मैं सारे की बात करूँ, ज़्यादा इलस्ट्रेशन है नहीं, सात आठ नौ दस ही है, वो आपने कर लिए ना तो आपको ईजिली ये चैप्टर कंप्लीट आ ही जाएगा, ठीक है। ये चैप्टर भी ईजी माना जाता है, कुछ ज़्यादा ही नहीं, दो तीन टाइप के सम्स पूछे जाते हैं रेगुलर, वो कर लोगे तैयार हो जाएगा। अब थियरी की अगर बात करूँ तो इसमें थियरी पढ़ लेना चाहिए, ऑप्शन में है, ठीक है। लाजमी वालों का भी और रेगुलर वालों का भी थोड़ा बहुत सपोर्ट रहेगा, इसके लिए पढ़ सकते हो। पढ़ने के लिए तो देखिए चारों चार थियरी इंपॉर्टेंट है, चारों चार एग्जाम में पूछेगी ऐसा है नहीं, फिर भी दो वो तीन वही बता जो प्रीवियस ईयर में बताई थी। सबसे पहले वो हेतु ऑब्जेक्टिव पढ़ लेना, अंदर से नहीं दिखा रहा हूँ टाइम सेव करने के लिए। फिर पॉइंट नंबर फाइव पढ़ लेना, जो उसकी पद्धतियाँ, पद्धति में थोड़ा बताना चाहूँगा क्योंकि पद्धति के सारे नाम है, इसमें से एग्जाम में कई बार एक पद्धति डायरेक्ट पूछ लेता है, तो आपको तीन पद्धति में बता रहा हूँ यहाँ पर पढ़ने के लिए। जो देख रहे पॉइंट नंबर वन कोस्ट वाला, पड़तर वाला पढ़ लेना, सेकंड बाजार वाला पढ़ लेना, मार्केट वाला, और तीसरा चौथा जो दिया द्विमुखी या बेवड़ी बोलते हैं उसको, कीमत नहीं थी, डुअल प्राइसिंग, ये तीन पढ़ लेना। तीन में से ज़्यादातर कभी किसी एक को डायरेक्ट पूछ लिया गया सेवन मार्क में इसके लिए। बाकी ऐसे राइटिंग में फोर्टीन उसमें ज़्यादा ट्वेंटी फाइव मार्क का आता है, तो साथ में आपको सारे को समझाने के लिए बोला जाता है, तो उसमें आपको ये हेल्पफुल रहेगा, उसमें आएगा ये गारंटेड है, तो यहाँ की तैयारी वेस्ट नहीं जाएगी। दूसरा तो आपको जैसे बताया लास्ट एक टॉपिक पढ़ लेना, अंतर्राष्ट्रीय वाला जो टॉपिक है, सारी थियरी प्रीवियस ईयर दी थी बिल्कुल वही कि उसमें से कवर हो चुका। अंतर्राष्ट्रीय का जो टॉपिक है इंटरनेशनल ट्रांसफर प्राइसिंग, वो देख लेना, आपका काम यहाँ पर थियरी का भी हो जाएगा। आई होप क्लियर हुआ होगा, थोड़ा बहुत मैंने स्पीड में बोला होगा बट आई होप क्लियर हुआ होगा। अब देखिए तैयारी कहाँ से करनी है, सब मैंने डिस्कशन बताया, मोस्ट ऑफ यही होने के चांसेस है। तैयारी के लिए मैंने बोला है आपको वीडियो दी है वो देख लीजिए, आपकी तैयारी हो जाएगी। बाकी भी आप इल्यूस्ट्रेशन सॉल्व कर सकते हो और एप्लीकेशन जैसे मैंने कहा कोर्स अवेलेबल है उसमें ज्वाइन हो गया, आपकी एक्स्ट्रा तैयारी हो जाएगी। पीडीएफ के फॉर्म में भी आपको सॉल्यूशन किए हुए सम्स मिलेंगे। अब तैयारी स्टार्ट करने कैसे करनी, तो सबसे पहले एमसीक्यू की ओर जाना, पिछले पाँच साल के पेपर रेडी कर लीजिए, वो उसके लिए भी एप्लीकेशन मैंने बोला है, वहाँ पर फ्री टेस्ट अवेलेबल है, तैयारी आपकी वहाँ से हो जाएगी। दूसरा चैप्टर कौन से करने, ठीक है, लास्ट वालों के लिए बोल रहा हूँ, यहाँ पे सेवन सेवन का फिक्स है, ठीक है, ये दो चैप्टर ईजी है, पर सेवन सेवन का होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। दोनों चैप्टर वन वन आवर में रेडी हो जाएगी, दो से तीन वीडियो से आपके रेडी हो जाएंगे। बट ये फोर्टीन फोर्टीन के फिक्स है। अब ये ईजी है, आप देखोगे ना ये चैप्टर आपने बीकॉम में भी सीखा हो, बैठा बैठा सिंपल आया ना, तो फोर्टीन में से फोर्टीन आपके आने वाले, कुछ ज़्यादा टफ होता नहीं है। और यहाँ पर इसके भी एग्जांपल कर लोगे तो सेम टू सेम देखने को मिलते हैं, भले एक दूसरे सम्स अलग होते हैं लेकिन सॉल्यूशन करोगे तो फटाफट आपको आ जाएगा। फर्स्ट ये दो को प्रैक्टिकल रेडी कर लिया, आपको इजीली आ चुका है, फिर उसके बाद इस चैप्टर पे आप जा सकते हो, ठीक है। बाकी लास्ट वालों को लगता है ये चैप्टर नहीं करना, उसमें थियरी में आप जा सकते हो। बाकी ये चैप्टर करने जैसा बीकॉम में आपने देखा हुआ इसके लिए आई होप सारी डिस्कशन मैंने क्लियर कर दी, कुछ रह गया डाउट तो मुझे कमेंट करो जरूर कीजिएगा। और जैसे मैंने कहा एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा, कोर्स में ज्वाइन होएगा, आपकी तैयारी अच्छे से अच्छे से हो जाएगी। और इंस्टाग्राम पर भी जरूर फॉलो कीजिएगा, सारे लेटेस्ट जो अपडेट आते हैं वो सबसे पहले वहाँ अपडेट किए जाते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, wish you all the best, thank you.